नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे चैनल पर, जहां हम आज एक बेहद रोचक और अद्भुत सवाल का जवाब खोजने की कोशिश करेंगे। Kalyug वर्सेस hanuman ji, क्या होगा अगर ये दो अद्वितीय शक्तियां आमने सामने हों? इस वीडियो को अंत तक देखें और जानें कौन सी शक्ति सबसे ज्यादा प्रभावशाली है। Kalyug में hanuman ji को सर्वाधिक उपास्य देवता माना जाता है। वे शक्तिपुंज, तेज की साकार प्रतिमा और साहस के प्रतीक हैं। Kalyug की माता के रूप में देवी काली, भद्रा काली को जाना जाता है। देवी काली हिंदू धर्म में एक महाशक्ति का प्रतीक है। पौराणिक ग्रंथों में ऐसा माना गया है कि Kalyug में जहां-जहां प्रभु श्री राम की कथा होगी, hanuman ji भी वहीं वास करेंगे। शास्त्रों और वेदों में भगवान hanuman को Kalyug में देवता बताया गया है। कहा जाता है कि जो भक्त सच्ची श्रद्धा से hanuman ji की पूजा करेगा उसे भगवान जरूर दर्शन देंगे। इसलिए इन्हें Kalyug का जीवित या जागृत देवता कहा गया है। दोस्तों, Kalyug को शास्त्रों में सबसे कठिन और पापमय युग माना जाता है। इसमें अधर्म और अन्याय अपने चरम पर होते हैं। लोगों के जीवन में अशांति, भ्रष्टाचार और विश्वासघात जैसे दोषों का बोलबाला रहता है। लेकिन क्या ये सब कुछ hanuman ji की शक्ति के आगे टिक पाएगा? Kalyug में जब जब पाप और अन्याय का स्तर बढ़ता है, hanuman ji अपनी अदृश्य शक्ति के माध्यम से धर्म की रक्षा करते हैं। चाहे वह भक्तों की सहायता हो या फिर किसी संकट से छुटकारा दिलाना, hanuman ji हर समय अपने भक्तों के साथ होते हैं। उनकी उपस्थिति का एहसास हमें हर समय सुरक्षा और साहस प्रदान करता है। Kalyug ने अपनी माया और छल का प्रयोग कर hanuman ji को भ्रमित करने की कोशिश की, लेकिन hanuman ji जो भगवान राम के परम भक्त हैं, उनकी भक्ति और शक्ति के सामने कोई भी माया टिक नहीं पाई। hanuman ji की भक्ति, शक्ति और उनके अटूट धर्म के सामने Kalyug की सभी चालें विफल हो गईं। hanuman ji ने यह सिद्ध कर दिया कि जब भी अधर्म अपने चरम पर पहुंचेगा, तब वह धर्म की रक्षा के लिए खड़े होंगे। अब बात करते हैं श्री hanuman ji की, जो भगवान राम के सबसे बड़े भक्त और शक्तिशाली योद्धा माने जाते हैं। उन्हें अमरता का वरदान प्राप्त है और वे Kalyug के अंत तक इस धरती पर रहकर धर्म की रक्षा करेंगे। उनकी शक्ति अद्वितीय है। वे हवा से भी तेज दौड़ सकते हैं, पर्वतों को उठाने की ताकत रखते हैं और उनके मंत्रों का असर असीमित होता है। दोस्तों, अगर हम कल्पना करें कि Kalyug और hanuman ji के बीच सीधा मुकाबला हो तो क्या होगा? एक तरफ है Kalyug की अनियंत्रित और नकारात्मक शक्तियां और दूसरी तरफ हैं hanuman ji की दिव्य और सकारात्मक शक्तियां।
इतिहास और पुराणों के आधार पर देखा जाए तो अधर्म कभी भी धर्म के सामने नहीं टिक पाया। hanuman ji की शक्ति Kalyug के हर चुनौती को परास्त करने में सक्षम है। अधर्म कितना भी प्रबल क्यों ना हो, धर्म की शक्ति हमेशा विजयी होती है। hanuman ji के आशीर्वाद से ही Kalyug के अंधकार का अंत हो सकता है। तो दोस्तों, आज हमने इस रोचक सवाल का जवाब ढूंढने की कोशिश की। हमारे विचार से hanuman ji की शक्ति इतनी असीम और शक्तिशाली है कि Kalyug भी उनके आगे टिक नहीं सकता। परंतु यह सोचने वाली बात है कि आप इस विषय में क्या सोचते हैं। धन्यवाद दोस्तों, उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप ऐसे ही दिलचस्प वीडियो से जुड़े रहें। जय श्री Ram, jai hanuman.